घटना हुई है, इसका मेन कारण ये है कि हम अपने परिवार को समय नहीं दे पा रहे हैं। आप परिवार को समय देंगे, एक दूसरे से बात करेंगे तो इतनी आगे तक की घटना होगी नहीं। बात छोटी से शुरू होती है और आगे इतनी ख़त्म होती है।
पहले लोग क्या है समा सामाजिक सामंजस्य में बैठते थे, आपस में अपनी परेशानियों को शेयर करते थे, उससे उसकी दुख दर्द शायद दूर हो, परेशानियों का हल निकल जाया करता था। आज अब अभी आज के समय में क्या लोग क्या है सारे गैजेट्स और मशीनरी दुनिया में उलझ गए।
आज से आठ या दस साल पहले, पंद्रह साल पहले आपस में हम लोग समाज में बैठते थे, बड़े बुजुर्ग बैठते थे, उनसे बातचीत होती थी, उनकी संस्कार मिलते थे, प्रेरणा मिलती थी, दस लोग बैठकर आपस में विचार व्यक्त करते थे एक दूसरे का। तो उससे क्या है कि कहीं ना कहीं पे आपस के अंदर संस्कार आते थे इंसान के अंदर।
तो वारदातों के पीछे वजह क्या है, क्यों खुदकुशी के मामलों में इजाफा होने लगा है और आर्थिक कारण इसमें कितनी बड़ी वजह हो सकती है, इन पर बात करना चाहेंगे। निशा जी, मैं आप सामाजिक कार्यकर्ता होने के नाते आपके पास ऐसे कितने मामले आते हैं जहां लगता है कि कोई शख्स आर्थिक तंगहाली से परेशान होकर आप तक पहुंचा है? किसानों का जिक्र आजकल होता है, वो मुद्दा है, जिक्र युवाओं का है, नौ, नौकरी बेरोजगारी मुद्दा है, और परिवार में भी खर्चे के लिए पैसे चाहिए, नौकरी छूट जाती है, तमाम कारण हो सकते हैं या फिर कर्ज हो सकता है।
जी बिल्कुल सही फरमाया आपने, क्योंकि सवाल चाहे किसानों का हो, नौजवानों का हो या घर परिवार के अंदर हो, तो आर्थिक तंगी जो है, या हर कोई मेरे जैसा जीवन नहीं जी सकता कि वो लोकल बस में सफ़र करे और ज़्यादातर रास्ता पैदल तय करे।
हम्म।
ज़रूरतें हैं उसकी तो वो उसको पूरी करनी है। शादी कर ली तो बच्चे हो गए तो उसको बच्चों का स्कूल फीस है, ये है, पढ़ाई लिखाई है, शहर के खर्चे हैं, या गांव के अंदर भी गांव का आदमी भी है। आ, आ, ए, एक तो ये कारण मुझे स्पष्ट दिखाई देता है जो हमारे पास केसेज आते हैं, क्योंकि मुझे ध्यान है कि एक वो अपने साढ़े तीन साल की बच्ची के साथ एक महिला जब आई केंद्र पे, मैं ऑफिस बंद करके बाहर निकली हूँ और वो अंदर आ रही है, उसको कोई दूसरी महिला लेके आई है कि वो सड़क पे खड़ी रो रही है, बोल कुछ नहीं रही है।
हम्म।
तो एक घंटा मुझे सिर्फ उसको कन्विंस करने में लगा कि हम आपकी मदद के लिए हैं, और वो तो आत्महत्या करने के लिए निकली थी अपनी साढ़े तीन साल की बेटी के साथ। तो खर्चा नहीं देना घर में, अल्कोहल बड़ा कारण है, आ, आप बैलेंस नहीं कर पाते हैं पत्नी और माँ के बीच में, परिवार के बीच में, कभी कभी कोई पक्ष हावी हो जाता है, तो इस तरह की वो चीज़ें भी, वो फैक्टर भी काम करते हैं।
हम्म।
कोई एक कारण तो नहीं हो सकता, लेकिन वो सारी चीज़ें। कर्ज की आपने जिक्र किया है, निश्चित तौर पे कर्ज बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
आपने अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए चार जगह से लोन उठा लिया, मकान का उठा लिया, व्हीकल का उठा लिया, हर व्यक्ति के पास टू व्हीलर फोर व्हीलर है, तो उसको आप ले तो लिया, कर्ज कहाँ से चुकाओगे? आपने सफ़ेद हाथी हाथी पाल लिए, अपनी चादर से ज़्यादा पाँव पसार लिए हैं, तो उसको कैसे पूरा करोगे?
हम्म।
तो वो सारे जो दबाव उसके ऊपर पड़ते हैं, फिर चाहे आप कहिए कि अवसाद में गए या एक एक बड़ा कारण जो नौजवानों का सवाल है, तो नौजवानों के साथ हालांकि डॉक्टर साहिबा बैठी हुई हैं यहाँ पे, लेकिन फिर भी जो हमारे पास मामले आते हैं, breach of trust in a relationship ये बड़ा कारण है, अट्रैक्शन है अपोजिट सेक्स के प्रति, वो भी एक बड़ा कारण है, चाहे लड़का या लड़की, मैं किसी एक की बात नहीं कर रही हूँ।
हम्म। हम्म, फिलहाल मैं आर्थिक हालात पर ही सीमित रहना चाहूँगा।
हाँ जी जी।
आर्थिक हालात किस तरह से किसी शख्स को आत्महत्या के लिए मजबूर कर देते हैं। मीनाक्षी जी, कोई ऐसा मामला आपका सामने आया कभी?
जी बिल्कुल, हमारे पास एक महिला थी, वो ट्रेन के पास ट्रैक पे जा रही थी मरने के लिए। किसी थाने वाले ने, वहाँ पे एक पुलिस वाले खड़े थे, उन्होंने हमारे तक उस महिला को पहुँचाया, बताया कि ये रो रही थी और ऐसे ट्रैक पे जा रही थी। हमने जब फिर उस महिला से बात की तो महिला ने बताया कि मेरे पति मुझे खर्चा नहीं देते हैं, मेरे बच्चे भी हैं, हम भूखे रहते हैं कई बार। और उस जो महिला थी वो महिला के जो हस्बैंड थे वो रेलवे में ड्राइवर थे।
हम्म।
बाद में उस महिला ने बताया उसके जो पल्लू था उसमें उसने पॉइजन भी बांधा हुआ था कि मैं तो मरने जा रही हूँ अपने बच्चों को भी साथ में लेके। हमने उसको समझाया, उसके पति को भी बुलाया, बाद में उसका खर्चा वगैरह सब उसको दिलवाया।
मिश्रा साहब, ऐसे वाकये जब सामने आते हैं तो किसकी जिम्मेदारी सबसे ज़्यादा होती है, तंत्र की, समाज की, और कैसे ऐसे मामलों को खोजा जाए? ये चुनौती भी होता है। अक्सर पुलिस का जैसा इत्तेफाक हुआ तो सामाजिक संगठनों के भरोसे छोड़ दिया, ज़्यादा जिम्मेदारियां होंगी। क्या कहाँ पर मुसीबत है?
सबसे बड़ी जिम्मेदारी समाज की है।
जी।
समाज शब्द में जो आपने जितने भी वर्ग अभी गिनाए वो सभी शामिल होते हैं।
हम्म।
और समाज में जिस तरह का वातावरण होता है वही वातावरण व्यक्ति पर इफेक्ट करता है।
हम्म।
बाय the way, समाज में ऐसा माना जाए कि समाज में कैसे व्यक्ति का सम्मान होना चाहिए।
जी।
यदि समाज में ऐसे व्यक्तियों का सम्मान होता है, सम्मान ज़्यादा बढ़ता है जिन्होंने अनीतिपूर्वक सफलता पाई और अन्यायपूर्वक संपत्ति कमाई, तो वो जो व्यक्ति है वो इजी मनी प्राप्त करने के लिए वो सारे प्रयत्न करता है जो उसको नहीं करने चाहिए, जो वास्तव में कानूनी दृष्टि से भेद नहीं है, सामाजिक भेद नहीं है, नैतिक भेद नहीं है, वे सारे तरीका अपनाता है और वो तरीकों में सफल भी हो जाता है कई बार और अपने अपराध जगत की ओर
जी। हम्म। जी। बढ़ने लगता हम्म।
बढ़ भी जाता है। जब उसमें सफल नहीं होता तो उसके में एक डिप्रेशन शुरू हो जाता है, मैंने ऐसा किया भी लेकिन वो प्राप्त नहीं कर सका।
हम्म।
सो, अब उसके लिए ज़रूरी है कि उसको काउंसलिंग कैसे की जाए, उसको बताया जाए कि वे जो लोग इस तरह से संपत्ति कमाने वाले या इस तरह से आगे बढ़ने वाले लोग ही केवल सम्मान के प्राप्त नहीं है, अच्छा व्यक्ति होना भी सम्मान का प्राप्त है।
जी, कोई उदाहरण आप अपने करियर से दे सकते हैं कि ऐसा कोई वाकया आया और उसको आपने टाल दिया हो किसी तरह से, जो समझाइश का दौर रहा हो, कोई मिसाल?
ऐसा तो बहुत बार हुआ है, ऐसा तो बहुत बार हुआ है।
हम्म कोई एक वाकया जो यहाँ शेयर करना चाहें आप।
आजकल तो आजकल तो जो बच्चे पढ़ाई करते हैं और पढ़ने के बाद में उन्हें जो मार्क्स, अगर उसके 98 परसेंट मार्क्स हैं और वांछित कॉलेज में एडमिशन नहीं हुआ तो वो तीन दिन तक बोलता नहीं बच्चा है बच्ची, मन में लगता पता नहीं क्या कर दूं, मनता जैसे कि 98 परसेंट मार्क्स है फेल हो गया।
हम्म।
तो उसको ये समझाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है कि ये 98 परसेंट मार्क्स में फेल नहीं हो, ये तुम पर्टिकुलर जगह के लिए नहीं जा सकते, तो तुम्हारे पास और रास्ते बहुत सारे खुले हुए हैं, बहुत सारे बहुत सारे काम तुम कर सकते हो।
हम्म।
इस तरह से कौन बताए? पिताजी को फुर्सत नहीं, जैसा कि आपने बताया, माताजी को फुर्सत नहीं, आसपास के आसपास के पड़ोसी तो उसको को बात कर ही नहीं सकते कि हमारे बच्चे को क्यों बोला है। अब वहाँ पर ऐसा वातावरण होना चाहिए कि उसको ये कहा जाए कि सब चूक नहीं गया है सारा, बीता नहीं है सारा, तुम ये काम नहीं ये काम कर सकते हो।
हम्म।
उसके लिए ये ज़रूरी है कि उसके पास में टाइम डिवोट किया जाए, उसके पास बहुत देर तक बैठा जाए, समझाइश की जाए, और वो लोग जिन्होंने इस तरह की संपत्तियां प्राप्त की है उनके बारे में कहा जाए।
हम्म।
मैं इसलिए इसको एक कोट कर रहा हूँ, श्रीमद् भगवद गीता में कहा है, यदिदा चरति श्रेष्ठ तत्तेत्रो जन स यत् प्रमाणम कुर्ते लोकस्तदनुवर्तते। लोग उस लोगों का, ऐसे लोगों का अनुसरण करते हैं।
हम्म।
अनुसरण आपको किसका करना है, ऐसे व्यक्ति भी ढूंढ के बताएं उसको, आपको अनुसरण इसका करना है, न कि अनुसरण उसका करना है।
जी।
तो ये होना चाहिए।
लेकिन कई बार जो अनुसरण वाली जो बात कर रहे हैं, फॉलो करने वाली बात है, वही अवसाद का कारण भी बन जाती है कि हम अक्सर कहते हैं कि ठीक है ऐसा बनो, मिसाल माता पिता अक्सर बच्चों के सामने रखा करते हैं और कहीं ना कहीं वो दबाव भी बन जाता है।
माता पिता जैसा बनना भी आवश्यक नहीं है, हर सभी के माता पिता भी आदर्श रूप से ही हों जरूरी नहीं है।
हम्म।
तजो पिता प्रहलाद विभीषण बंधु भरत महतारी, ये सारी बातें कही जाती है।
हम्म।
आवश्यक नहीं कि उसके माता पिता का ही अनुसरण करना जरूरी है, उसके चाचा कर सकता है, भाई का कर सकता है, पड़ोसी कर सकता है, जो बेटर पर्सन कर सकता है।
और वहां नाकामी हाथ लगी तो भी अवसाद है,
वहां नाकामी हाथ लगी तो उसको काउंसलिंग की आवश्यकता है, फिर समझाइश की आवश्यकता है, वो जरूरी है उसके लिए, और वो साइकोलॉजिस्ट कर सकता है।
counseling की आवश्यकता है। डॉक्टर अनिता जी, डॉक्टर अनीता, आप मानती हैं कि पूरी तरह से फिर आ, आपके पास ही आना पड़ेगा या फिर कोई विकल्प परिवार में हो सकता है ऐसे हालात में?
She will be best जज for that.
नहीं, सबसे पहले बिल्कुल, अगर कोई व्यक्ति सुसाइड अटेम्प्ट करता है या सुसाइड कमिट करता है तो उससे पहले वो वार्निंग साइंस देता है और उसको पहचानने वाले कौन होते हैं?
हाँ, इसीलिए पूछ रहे हैं।
उसके परिवारजन, उसके मित्रजन। वार्निंग साइन क्या होता है? ऐसा व्यक्ति सुसाइड करने से पहले अकेला रहने लग जाता है, अपने मित्रों से कटने लग जाता है, लोगों से बात नहीं करता है, कहीं ना कहीं बातचीत में वो ये कहता है कि मेरे को ये जीवन पसंद नहीं है, इस जीवन से तो मर जाना अच्छा है।
ऐसा अगर कोई आपका प्रियजन कह रहा है तो आप सचेत हो जाओ, कहीं ना कहीं वो अवसाद से गुजर रहा है और उसको आपकी मदद की ज़रूरत है। तो उसको हमारे पास लाने से पहले तो आप हो उसके पास, आप उसकी समझाइश करो, काउंसलिंग करो, परिवार में है, परिवार में बैठ के बात करें। अगर आपका बच्चा इस तरीके से कह रहा है तो उसको बातचीत उससे पूछे, पूछे या उसको बोलने का मौका दे कि वो क्या कहना चाह रहा है, क्यों इस कंडीशन में आया है।
हम्म।
जैसा कि आजकल एग्ज़ाम प्रेशर बहुत ज़्यादा है तो बच्चे का बता नहीं पाता है कि एकदम से कि उसको अवसाद है या डिप्रेशन है, एकदम से खुलकर नहीं बोलेगा। आप बच्चे से साथ बात करें, उसके साथ टाइम स्पेंड करें, क्वालिटी टाइम स्पेंड करें। मम्मी पापा बैठ के, बच्चे बैठ के एक साथ टीवी देख रहे हैं, that is not a quality time. आप एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हो, आप सिर्फ टीवी देख रहे हो। बातचीत करना, एक दूसरे से एक दूसरे की मन की बात कहना, वही होता है क्वालिटी टाइम स्पेंड करना। आप जब अपने बच्चे से अपने मन की बात कहेंगे, बच्चा खुलेगा आपसे और आपको अपने मन की बात कहेंगे। वही चीज़ आप अपने मित्रों के साथ करें, अपने परिवारजन के साथ करें, माता-पिता के साथ करें।
हम्म।
क्योंकि suicide के केसेस में कई बार आजकल देखा गया है कि वृद्ध लोग भी कई बार सुसाइड अटैम्प्ट करते हैं, सुसाइड कमिट करते हैं। तो ये तो परिवार का कोई भी एक हिस्सा है, उसको हमको सहेज के रखना है, उसको ही समझाना पड़ेगा।
ये चीज़ें हैं। अब आर्थिक हालात पर, जो कि ये सेगमेंट आर्थिक हालात पर हम ले जा रहे हैं, उनको लेकर आपके पास कितने फीसदी मामले आते हैं जहां लोगों को लगता है कि ये डिप्रेशन की वजह है और वो ऐसे में रास्ता अख्तियार नहीं कर पाते?
अगर जैसे फाइनेंशियल मैटर अगर कहें तो ऐसे केसेस लोग हमारे पास,
और क्या औसतन पुरुषों के ज़्यादा होते हैं? क्योंकि एक एनसीआरबी की रिपोर्ट कहती है।
इसका कारण ये है कि अटैम्प्ट तो फीमेल्स ज़्यादा करती हैं, because females are more depressed than male. वो टू टाइम्स मोर डिप्रेस्ड होती है, पर जो वो मैटर या जो मेथड यूज़ करती है that is not more powerful या इतना ज़्यादा इंटेंस नहीं होता है कि वो सुसाइड में कमिट हो जाए।
हम्म।
जैसे फीमेल ज़्यादातर ये कलाई काटना, दैट फिर उसके बाद वो ठीक हो जाती है, तो तीन गुना ज़्यादा अटैम्प्ट करती है मेल से। पर मेल चूंकि जो अटैम्प्ट करते हैं, जो मेथड यूज़ करते हैं वो ज़्यादा इंटेंस होता है, ज़्यादा डेंजरस होता है, इसलिए वो सुसाइड में ज़्यादा तब्दील होता है।
हम्म।
इसलिए ये कहा जाता है कि पुरुषों के अंदर सुसाइड के केसेस ज़्यादा है, जबकि अटैम्प्ट फीमेल ज़्यादा करती है। क्यों? क्योंकि वो डिप्रेशन से ज़्यादा गुजरती है।
अब आर्थिक पक्ष वाला सवाल, वो कहाँ कमजोरियां पैदा करता है कि अवसाद मौत को गले लगाने तक तब्दील हो जाए?
आर्थिक मतलब पैसा, पैसा आज की दुनिया में सबसे ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है कि अगर आपके पास मनी नहीं है तो आप अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर सकते। खाना नहीं है, पानी नहीं है, घर नहीं है, जो आपकी आवश्यकताएं हैं वो नहीं है। तो आप जब देखते हैं कि आपका परिवार आपकी वजह से, स्पेशली जो मेल होते हैं उनके अंदर मेन कारण ये होता है कि वो आर्थिक दबाव के अंदर सुसाइड करते हैं।
हम्म।
तो वो जब देखते हैं कि वो रिस्पॉन्सिबल है अपने परिवार को चलाने के लिए, और वो देखते हैं कि उनकी वजह से उनके परिवार को, उनके बच्चों को पढ़ने को नहीं मिल रहा है, खाने को नहीं मिल रहा है, उनको वो सुविधाएं नहीं मिल रही है, तो वो अपने आप को गिल्टी फील करते हैं और उस सेल्फ गिल्ट के अंदर वो सुसाइड को अटेम्प्ट करते हैं।
ऐसी स्थिति में क्या सुझाव हो सकता है अब किसी परिवार के लिए, किसी व्यक्ति के लिए जो ऐसा महसूस करे?
आर्थिक अगर किसी दबाव के अंदर कोई व्यक्ति है तो एकदम से तो आर्थिक कोई भी प्रॉब्लम हो रही है वो सॉल्व नहीं होगी।
हम्म।
आपके सुसाइड करने से आपका परिवार एकदम से उन आर्थिक दबावों से बाहर आ जाए ऐसा भी नहीं होगा।
हम्म।
ऐसे जो भी ये सोचता है इंसान, उसके लिए मैं ये कहना चाहूँगी सुसाइड एक आ, क्या कहते हैं रास्ता नहीं है, ये तो पलायन का तरीका हो गया। आपको तो आगे बढ़ना है, अपने परिवार को साथ लेके चलना है। इस कंडीशन में कभी कई बार जब हस्बैंड्स अगर कहते हैं कि आ, मैं इतना ज़्यादा मेरे पर कर्जा हो गया, मैं इसको नहीं चुका पाऊँगा, आ, मैं छोड़ना चाहता हूँ, सब कुछ छोड़ना चाहता हूँ, वहीं पे वाइफ, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा अपने वाइफ से कहते हैं या फिर अपने माता पिता से या फ्रेंड से कहते हैं, मोस्ट केसेस के अंदर वाइफ से कहते हैं, ऐसा देखा गया है। तो वाइफ को सचेत हो जाना चाहिए कि कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। वह पहले अपने बुजुर्गों से कहे, अगर वहीं पे भी उनसे लग रहा है कि बात नहीं बन रही है और और ज़्यादा अवसाद का केसेस है तो प्रोफेशनल हेल्प ज़रूर ले। और अगर किसी को भी है कि भाई सुसाइड करने से ये चीज़ ख़त्म हो जाती है या फिर आर्थिक दबाव ख़त्म हो जाए, ये तो बिल्कुल सही नहीं है। तो वो चीज़ आपको उसको समझानी चाहिए प्यार से, सहयोग से, उसको साथ मिलके, परिवार सारा साथ मिलकर अगर इंसान को काउंसलिंग करेगा, समझाइश करेगा, तो वो इस सदमे से बाहर आ सकता है।
ऐसे मुद्दों में परिवार सबसे बड़ा कारण है, परिवार को साथ रखने की बात होती है, लेकिन अक्सर ऐसा भी आता है कि पारिवारिक कलह ही परिवार को ले डूबी। एक ब्रेक लेके लौटेंगे और इस कलह को कैसे दूर किया जाए, जिस दौर की बात की जाती है कि गुजरे ज़माने की बात हो गई है, उसे आज में कैसे शामिल किया जाए, ब्रेक के बाद।
आज के समाज में बढ़ती हुई जो वारदातें हो रही हैं आत्महत्या की, उसके पीछे मुख्य कारण बढ़ता हुआ डिप्रेशन है, बढ़ता हुआ तनाव है। उसकी कई सारे कारण हैं।
पहले सामूहिक परिवार हुआ करते थे, जिनको संयुक्त परिवार कहते थे। संयुक्त परिवार में एक दूसरे को सहारा देते थे। आजकल जो परिवार में लोग अलग रहते हैं, एकल परिवार में रहते हैं, एकल परिवार में कोई सहारा नहीं होता। उनको लगता है कि प्रतिस्पर्धा में हम पिछड़ रहे हैं, तो या तो कोई ताने मारता है या उसको लगता है कि मैं अन्य से पिछड़ रहा हूँ, तो अवसाद में आ जाता है और वह आत्महत्या का रास्ता अपनाता है।
पहले जो जॉइंट फैमिली होती थी उसमें एक दूसरे को सपोर्ट किया जा सकता था, लेकिन आजकल क्या है कि एकल फैमिलियाँ रह रही।